यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ उन्होंने कहा कि केंद्स सरकार को हैसास करवाया जाएगा कि आज अपूरा परदेश बीजेपे के विरुद लामबत हो गया है उन्होंने कहा कि वो हर्याना के हिस्से के पाने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं और अपना हिस्सा लेकर रहेंगे उन्होंने कहा कि मानिय सर्वोच चिन्याइले में अपना फैसला नवंबर 2016 को हर्याना के हक में दे दिया था लेकिन हर्याना के सरकार इस फैसले पर कारे करने के बजाए बेस महीने बाद फिर से सुप्रेम कोर्ट पर पहुंस दी है कि हम नो अगस्त को हमारे लीगल सेल के साथियों को जामने जुम्यवारी सुंपी है कि वकील साथियों बड़ी संक्या में लेकर के दिल्ली जंतर मंतर या बोट करब दोनों में से एक जिएपी कठा होंगे और वहीं से मार्च करके परधान मंतरी के आवास की तरफ जाएंगे अब परधान मंतरी को वहां फिर आजाराओं वकील इस बात का मेमुरन नम देंगे कि आज भी हर्याना के साथ के अंदर की सरकार जो बेदवाव कर इस बेदवाव को कत्म किया जाए सुप्रिम कोर्ट ने तो अपना फैसला तस लूंबर दो हजार सोडा को दे दिया और उस फैसले में सबस्त ये कहा गया है किस नेर को मनाने में किसी किसम की कोई कानूनन अरचन नहीं है जाना कि सरकार 20 महिने के बाद सुप्रिम कोड में गई 20 महिने तक परदेश की सरकार को इस बात को लेकर कि कोई चिंता नहीं भी किस फैसले को लागू करवाया है वजय सरकार को सुप्रीम कोर्ट में जाने के परधान मंतिर के पास जाना चीज़ है किसा जाने के परेगा है